करणाल से सरोज जुड़ी है हमारे साथ स्वागत है सरोज जी नमस्कार जी नमस्कार क्या हो जाती है जैसे खारिश करते हैं और दाने की उचलती है यह जो पित्ती है यह बहुत आसानी से ठीक हो सकती है कि भी एक आता है कि कलाउंजी का नमक हमारे किचन में कलाउंजी होती है इसे हम तोड़ते हैं तो अंदर सफेद निकलती है यह जो सफेदी है यह निकाल लेते हैं और उसको कहते हैं कलाउंजी का रसायन यह नमक कलाउंजी भी कहते हैं यह नमकी नहीं होती यह 100 ग्राम ले लिजे और 100 ग्राम लेकर 500 ग्राम अलसी के साथ पौडर बनाएं और आदा आदा चम्मच सुबह शाम पानी के साथ खाय करें और फाइदा तो बहुत जल्दी होगा आपको इससे लेकिन आप इसे खतम कर लेना जो 600 ग्राम मैटेरील में ने बताया इसे खतम करके आप पिर निश्चिंत हो जाए पिर जीवन में यह बीमारी वापस ना लोटे नेक्स्ट कॉल लखनाव से मनोज शुक्ला जी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार जी आदा अलो जी जी बताई ये मैं सुन रहा हूं बताई क्या सवाल है डाक्टर स्वाम हमारे कान में बहुत भारी पन दोता है और एक कान में दाहिने कान में आवाज आती है शुक्ला साब कितनी उमर है कब से है ये रोग 42, साल पर हो गया करी ठीक है, अच्छा मेरी बात आप और मुझे देखें गौर से ये आपको एक्सरसाइज बता रहा हूँ वो आप शुरू करें और 15 दिन तक करें, ठीक है? 15 दिन तक देखें ऐसे करने है एक्सरसाइज ये कान इससे मिलाई है ये मौधा नहीं उठना चाहिए आपका, ऐसे ये आप रोजाना तीन मिनट करें, तीन मिनट एक साथ नहीं कर सकते तो एक एक मिनट करके तीन मिनट करें, ठीक है? और ऐसे, ऐसे, ऐसे ये भी तीन मिनट करना है, और 15 दिन करना है, ठीक है? 15 दिन में आपको इतना फाइदा होगा कि आप समझ सकते हैं कि आप मुझ बगए के भी फाइदा होसकता है विश्य तो बगएर दवा के फाइदा हो जाना चाहिए और अगर पिर भी आपको लग़े कि कम फाइदा है या कोई घर लुट निसका चाहिए करें पंदरा दिन तक एक्सरसाइज करते रहें वजन बिल्कुल ना उठाएं बहुत महनत ना करें और यह अच्छा इलाज है अगर आपने पंदरा दिन किया तो आपको बहुत फायदा मुम्किन है पंजाब से नेक्स्ट कॉलर परवीन स्वागत है आपका मुम्किन मेरको पहले जिपनों में और कमर में दगशा रहता है अफ्स थोड़ा-सा बोर खर्ड़ा में अच्ट रहता है न परफेश बाने बान पे और वह लगाते हैं अच्टी जगाते हैं गरम वनी वह अच्टी कराती थी और उन्होंने बहुत तन बोला ती एनिजन थी त सबस्क्राइब करें सबस्क्राइब संज़ गया पैरो में सूजन बहुत ज्यादा है और नहीं कहा है रहाँ है कि एक बर आप इजाँ करा लीजिए कि है है कि खार किड्री की जांच तो अगर मुँ पर भी अगờ कर बीजोर नहीं चाहिए एकसर यह रोग होता है पार हमारी जाँ आकर की कि निक गंदय की जिसे करें किहते हैं उसके बढ़ने से और आप करा ले तो बहुत अच्छा है अगर कराना टेस्ट बहुत अच्छा होता है और साल में एक दो बार हमें अपना बाड़ी टेस्ट कराना चाहिए पूरा फुल बाड़ी टेस्ट ठश BIG और इस के लिए मैं दवा भी बता रता हूँ एक एक आता है गाउन सियाह, सुबा शाम अधा-धा गिराम ले, असली ले, नकली बहुत मिलता है, जायके में कड़वा, और देखने में ब्राउन कलर का, लेकिन इसे गाउन सियाह कहते हैं, यानि काला गाउन, अधा-धा गिराम आप खा सकते हैं, बहुत जल्द आपको फाइद कमारी है, जी जमारी है, बोलिए, जी मुश्काय दप्सा, जी आदा, अहां जी दप्सा मैंने ना आपके अभी ये ठीकेर कैप्सिल मंगवाई हैं, इसनों के लिए, तो मेरे गुष्मे बहुत करकर करते हैं, उससे वैसे ना, वो मैंने लिए, अभी पहुंचे हैं लेके प अबसुल, बगएर चर्बी के दूस से या पानी से, और शुगर नहीं हैं तो कभी जूस से भी ले सकते हैं, कभी दूस, कभी पानी, कभी जूस, तो सुबह नाच्टे के बाद और रात को खाने के बाद, दोई वक्त लें, और पांच दिन सबर करें, पांच दिन बाद कु बहुत मुद्दत के लिए फाइदा होना मुम्किन, आइए बात करते हैं अगले कॉलर से, स्वागत है आपका, रेखा जी स्वागत है आपका, जी, मेरे पेर में डाप्टर ने गेब बताया है, ग्रीस कम बताया है, तो उसके लिए क्या करूं मेडम जी, आपकी एज कितनी है, मेरे फिप्टे थी है मेरम, ठीक है, चो दीए ग्रीस कभी कम नहीं होता, यह कुद्रत की पैकिंग है, कोई मोटर साइकल का कार्बुरेटर नहीं है, कर ग्रीस खतम हो गई या जल गई, यह ग्रीस कभी खतम नहीं होता, और गेब कभी नहीं आता, ऐसा मेरा अनुभव ह आप को मेरा अनुभाव देखना है तो कैपसूल टी केर, टी फोर्ट टाइगर कैपसूल टी केर सुबह शाम लेना शुरू करें और कुछ दिन वज़न नहीं उठाएं और वेस्टरन ट्वालेट ऐसे कुर्सी वाला जो ट्वालेट है उसका उप्योग करें ये आपके साथ मेरा अनुरोध है कि आप देखिए ये अगर लेंगे तो 5-10 दिन में फाइदा शुरू होना चाहिए आपको इतना सयम है तो आप शुरू करें कैपसूल टी केर, सुबह नाश्टे के बाद, रात तो खाने के बाद बगएर चर्बी के दूस से, शुगर नहीं है तो जूस से, गरीब हैं तो पानी से भी काम करता है एक महीने दवा लें, अगर पूरा भी फाइदा हो जाए तो दो-तीन महीने तक लेना ताकि आपके घुटने की पूरी रिपेर हो सके को लर हैं मुंबई से राज कुमार संतोशी जी स्वागत है आपका नमसकार खिकमज सब अच्छा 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 धन्यवाद भाई बहूँ से आपको कितशी साब बात करते हैं बहुत अच्छा इंसानित के साथ आप बहुती उस्टा आगाम कर रहे हैं तो आप बहुत अच्छा राकता है इसे देखके ऐसे हो अच्छा रहे जर्दर नवाजी का बहुत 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 बहु अच्छा इलाज युनानी में है दिए कैपसूल टी केयर या तो लें सुबा शाम और वेस्टन टॉयलेट होगा आपके घर में उसका उप्योग करें पराने लोग वेस्टन टॉयलेट का उप्योग नहीं करते थोड़ा बचते हैं देकि नई सब्विता के साथ हमें ढ़लना स प्यारी है तो आपको फाइदा जरूर पहुंचाएगा एक महीने में फाइदा हो जाए तो तीन-चार महीने आप लगातार दावालें और होसला अवजाई के लिए आपका बहुत शुक्रिया जर्रा नवाजी के लिए बहुत धन्यवाद सलामत रहिए आईए बात करते हैं नेक्स्ट कॉलर से हमारे साथ कमलेश रानी है लुदियाना से स्वागत है आपका राम राम जी बताइए अगरन ना सिर बहुत जाएद होता है कब से तकलीफ है अगरन भी तुझ जाती है और पेट पेविया पार आपता है जलन ओटी है वी टीवी बतता है एज क्या है पच्पन है जी पच्पन पच्पन है ठीके देवी जी रुखिए मैं एक इलाज बताता हूं बलके एक फिजियो थेरेपी कहते है इसे यानि कसरत यानि एकसरसाइज तो यह आप रोजाना करें जैसे मैं आपको बता रहा हूं आप गार से देखिए ऐसे बिल्कु सीधा बै मिनट करनी है ठीक है एक साथ तो नहीं कर सकते मैं भी नहीं कर सकता तो अधा अधा मिनट करके एक एक मिनट करके तीन मिनट करनी है ठीक है और एक एकसरसाइज यह ठोड़ी यहां से फकड़िये पूरी मोर दीजिए से पूरी तरह यहां तक आ जाती है जब यहां आने लग तो आप ठीक हो जाएंगे और तीन मिनट ये तीन मिनट वो एकसरसाइज वजन वगएरा मत उठाय करिए जादा और दस दिन में एक अच्छा रिजल्ट आएगा आपको फाइदा शुरू हो जाएगा और वैसे तो इसी से फाइदा हो जाना चाहिए लेकिन अफारा वगएरा आपके है और गैस वगएरा है तो उसके लिए साफ आवला मेथी दो दो सो ग्राम लें साफ आवला मेथी दो दो सो ग्राम और एक आता है नमक जैतून रसाइन जैतून भी कहते हैं जैतून का रसाइन ये सो ग्राम लेकर इस में मिला दीए जो मैंने मैटेरियल बताया है प खा सकते हैं खाने से पहले तो आपका ये पेट का भी मसला हल होना मुम्किन है। ठीक है। तो दीकि बड़ा अच्छा नस्खा है बलके दो चीजे बताऊंगा जो आपको आसानी से मिल जाए वो इस्तमाल करें और ऐसे रोगी ठीक हो जाते हैं मेरे अनुभव के अनुसार। दीकि एक तो आता है गौन्सिया ये काला गौन्स रो मेटेरियल है इसको आप अस रोग के लिए काफी होगा आदा गिराम सुबा आदा गिराम शाम खाएं नाच्टे के बाद और रात को खाने के बाद बगएर चर्बी के दूस से जूस से या पानी से जिस से भी खाएंगे फाइदा आपको मुम्किन है ये असली लेना नकली बहुत मिलता है जायके में कौन सिया या काला गौन कहते हैं नकली मत लेना अगर नहीं मिला है तो आप कैपसुल टी के है टी फोट टाइगर आदा गिराम सुबा ओ सुरी एक कैपसुल सुबा एक शाम को ऐसी तरह नाच्टे और खाने के बाद ले और पांच-दस दिन इंतजार करें पांच या दस द आपका नमस्कार मैंडम नमस्कार मैं मेरी मम्मी है मलब उनको अधरंग हुआ भाद है वो उनकी अब से दो साल हो गया उनकी जैसे टांग उसा बनको जैसे जूड़ उती गया तेन बहुत होती है बहुत रोते हैं वो उमर 75 साल है जी और दिखिए आपकी मम्मी के लिए आप लिख लीजे गौन सियाह कहीं असली मिल जाए नकली बहुत मिलता है कलवा होता है बहुत जायके में और यह सो ग्राम भी अगर असली मिल गया तो अधा अधा ग्राम सुबह शाम खिलाएं और यह जो होता है न वैस्टन टॉयलेट आपके घर में जरूर होना चाहिए नहीं है तो लगवा दें आप बहुत प्रेम करते हैं न अपनी मम्मी को तो उनके लिए लगवा दें वो अप फिर यह जो दूसरा टॉयलेट होता है वो उसे फिर खराब कर देता है यह कैप्सुल टी केर टी फो टाइगर कैप्सुल टी केर सुबह शाम देना शुरू करें आपकी मम्मी को आइदा मुम्किन है पटना से कॉलर है हमीम अंसारी स्वागत है आपका आपका सवाल क्या है पेट में दर्द और कमजोरी कबसे हैं यह तकलीफ जी पर देर महिना जो की जो मेरी उनके वाइप की जो है नहीं है आपके पेट की जांच करा लें आप सौनोग्राफी करा लें और कभी कभी हमें पत्री हो जाती है तो उससे पेट में दैद होता है पिर वो कमर की तरफ चला जाता है कभी उल्टी आती है तो किड्नी की और पेट की बलके पूरे अब्ड़ोमन की सौनोग्राफी करा लें तो सही पता चलेगा अभी शुरू हुआ है लेकिन क्योंकि आपने फोन किया है तो मैं दवा भी बता लेता हूँ देखिए सौनफ धनिया मेथी इसका पाउडर बना ले बराबर वजन में लेकर और एक चम्मश सुबा एक चम्मश शाम गरम पानी से दें और गरम पानी पांच बार पिलाएं तो हो सकता है किया उनको फाइदा हो जाए लेकिन जाच कराने में कोई बुरा ही नहीं है जाच जरू करा है ताके हमें भी पता चल सके और जाच में जो आए तो आप हमें शेयर करें ताके हम कुछ सटीक इलाज भी बता सके अगली कॉलर है सुमंज जी हमारे साथ स्वागत है आपका हालो हान जी बोलिए मैडम एक कमर में बहुत दर्द है और कमर वाला दर्द जो है वो नीचे जाता है घुटनों में पटों में पिनियों में पैरों में कितने समय से हैं तैर दस साल हो गया है आपकी एच क्या है अच्छट साल जी जा देखिए मैं आपकी बात सुनकर यह अंदाजा लगा रहा हूं कि आपकी घर में वेस्टन टोयलेट ज़रूर होगा ऐसा मेरा अंदाजा है पता चल जाता है अंदाजे लेंग्वेज से और फिर भी अगर मेरा अंदाजा गलत हो तो वेस्टन टोयलेट जरूर पढ़े लिखे हैं आप और जरूर होना चाहिए आपके घर में वैसे मेरे अंदाजे में अच्छा देखिए दस साल आपने क्या इलाज ने किया होगा और मुझे आप से दो चार महीने चाहिए युनानी के लिए क्योंकि युनानी रोज जरा सा फाइदा पहुचाती है दे कि युनानी में दो चीजे है जो आपको आसान से मिल जाए और असली मिल जाए वो ले लिजेए गौन सिया एक काले गौन को कहते है गौन सिया नकली बहुत मिलता है कड़वा बहुत होता है बसूरत सा होता है अच्छा नहीं लगता लेकिन फायदे में मैंने इससे अच्छी कोई दवा नहीं देखी एक रो मैटेरियल है साबूत लें पिसावा किसी से ना लें और उसको प पानी से बगएर चर्बी के दूस से शुगर नहीं है तो जूस से ये लें ये नहीं मिले तो आप कैपसूल टी केर सुबह शाम खाना शुरू करें और एक महिने में भी फायदा हो जाए तो तीन चार महिने खाना ताकि ये रोग वापस ना लोट सके